दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे पांच ऐसे दमदार हाफ एचपी के Water Motor Pump की जिनकी फीडबैक काफ़ी अच्छी है और मार्केट में सबसे ज़्यादा डिमांड में है और अमेजन पे भी ये सबसे ज़्यादा बिकने वाले Water Motor Pump है हाफ एचपी के सेगमेंट में। लेकिन दोस्तों, हम सबसे पहले बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में जो एक Water Motor Pump खरीदने से पहले आपको जानना चाहिए, जिससे कि आप अपने लिए एक बढ़िया सा Water Motor Pump खरीद सकें। तो दोस्तों, आइए सबसे पहले बात करते हैं उन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में जो एक Water Motor Pump खरीदने से पहले आपको जानना जरूरी है। तो उनमें पहला है कॉपर मोटर वाइंडिंग। तो दोस्तों, Water Motor Pump में कॉइल किस चीज़ का होना चाहिए, एल्युमिनियम का या कॉपर का? तो इसका जवाब है, एक बढ़िया Water Motor Pump में जो मोटर वाइंडिंग वायर होता है वो 100% कॉपर का होना चाहिए। कॉपर वाइंडिंग ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड जनरेट करती है, जिससे मोटर ज़्यादा स्पीड में घूमता है एल्युमिनियम वाइंडिंग के मुकाबले। मोटर जितने तेज़ी से घूमेगी उतने ही तेज़ी से वो ज़मीन से पानी को खींचेगा और ऊपर टंकी तक उतनी ही तेज़ी से पानी को चढ़ाएगा। कॉपर में हीट रेजिस्टेंस ज़्यादा होती है, जिससे आप लंबे समय तक मोटर को चला सकते हैं और आपका मोटर जलेगा भी नहीं। अब बात करते हैं अपने नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट की, तो वो है इंसुलेशन। ये बात बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि आपके कॉइल में इंसुलेशन किस क्लास का हुआ है। चूँकि मोटर का साइज़ बहुत ही कॉम्पैक्ट होता है, तो वोल्टेज फ्लक्चुएशन की वजह से मोटर का टेम्परेचर 150 डिग्री सेंटीग्रेड तक बढ़ जाता है। इंसुलेशन ही आपके मोटर के कॉइल के हीटिंग को एब्जॉर्ब करता है और आपके मोटर को जलने से बचाता है। उसमें जिस हिसाब का इंसुलेशन होगा उसी हिसाब से उसकी ड्यूरेबिलिटी बढ़ जाएगी। Normally coil winding insulation four type की क्लास के होते हैं, class A, class B, class F और क्लास एच। सबसे कॉमन जो क्लास होता है वो क्लास बी और क्लास एफ होता है। अगर आपके मोटर में क्लास ए का इंसुलेशन है तो आपका मोटर पंप 70 डिग्री सेंटीग्रेड के टेम्परेचर को आसानी से सह सकता है। वहीं यदि आपके मोटर में क्लास बी का इंसुलेशन है तो आपका मोटर 90 डिग्री सेंटीग्रेड के टेम्परेचर को आसानी से झेल सकता है। वहीं अगर आपके मोटर में क्लास एफ का इंसुलेशन है तो 120 डिग्री सेंटीग्रेड से लेकर 125 डिग्री सेंटीग्रेड तक के टेम्परेचर को आसानी से आपका मोटर झेल सकता है। और लास्ट, अगर आपका मोटर क्लास एच का इंसुलेशन किया हुआ है तो आपका मोटर 150 डिग्री सेंटीग्रेड से लेकर 155 डिग्री सेंटीग्रेड तक के टेम्परेचर को आसानी से झेल लेगा। नॉर्मली मोटर पंप में क्लास बी और क्लास एफ का इंसुलेशन रहता है। तो दोस्तों, आप जब भी मोटर खरीदें तो इस बात का ध्यान रखें कि इंसुलेशन किस क्लास का दिया हुआ है। अब जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो ध्यान देने वाला है वह है मोटर का फ्रेम। दोस्तों, इससे आपके मोटर के परफॉर्मेंस पर कुछ ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन इससे ड्यूरेबिलिटी पर फ़र्क ज़रूर पड़ेगा। मोटर फ्रेम जनरली दो तरह के आते हैं, एल्युमिनियम मोटर फ्रेम और दूसरा है cast iron motor frame. Best motor frame जो होता है वो कास्ट आयरन का होता है। इसकी ड्यूरेबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है, इसमें जंग लगने का चांसेस बहुत कम होता है और वो लंबे समय तक परफॉर्मेंस देता है। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है इम्पेलर। इम्पेलर मोटर पंप का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। इम्पेलर ही पानी को लिफ्ट कराकर तेज़ी से ऊपर की ओर भेजता है। तो दोस्तों, आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि मोटर में जो इम्पेलर है वो ब्रास मटेरियल का होना चाहिए। ब्रास के इम्पेलर बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं, इनमें वियर और टीयर बहुत कम होता है। अब नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आपको ध्यान में रखना चाहिए वो है मोटर में आरपीएम कितना होना चाहिए। आरपीएम का मतलब होता है रोटेशन पर मिनट। आपके मोटर का आरपीएम जितना ज़्यादा होगा, पानी को लिफ्ट कराने की कैपेसिटी उतनी ही ज़्यादा होगी और आपका Water Motor Pump पानी को काफ़ी प्रेशर से फेंकेगा।
बेस्ट आरपीएम 2800 से 3000 के बीच का होता है, उससे नीचे का आरपीएम होगा तो आपके पानी का फोर्स या स्पीड कम होगी। इसलिए आप जब भी मोटर खरीदने जाएँ तो ज़्यादा आरपीएम वाला मोटर खरीदें, यानी जिसका आरपीएम 2800 से 3000 के बीच का हो उसी मोटर को आप खरीदें। तो दोस्तों ये थे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जो एक Water Motor Pump खरीदते समय आपको ध्यान में रखना चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका मोटर लंबे समय तक चलेगा और जल्दी ख़राब नहीं होगा। अब बात करते हैं अपने मेन टॉपिक यानी कि top five best half HP water motor pump in India 2023 की। लेकिन उससे पहले आपसे हमेशा की तरह छोटी सी अपील कि अगर इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलिए। तो दोस्तों आइए अब बात करते हैं मेरे इस लिस्ट में आने वाले पाँचवें नंबर की हाफ एचपी की Water Motor Pump की। तो वह है Havells Zinnia two monoblock half HP water motor pump. इसकी हेड की बात करें तो सिक्स टू ट्वेंटी सेवन मीटर इसका हेड है। हेड का मतलब ये है कि Water Motor Pump जहाँ पे लगा हुआ है उससे जहाँ तक पानी आपको चढ़ाना है, यानी कि टंकी की जो भी डिस्टेंस होगी उसको हेड बोलते हैं। इसके डिस्चार्ज रेंज की बात करें तो इसका डिस्चार्ज रेंज है 2050 से 470 L P H। L P H का मतलब होता है लीटर पर आवर। डिस्चार्ज का मतलब ये होता है कि एक घंटे में ये Water Motor Pump कितना पानी को फेंकेगा। अगर बात करें हेड और डिस्चार्ज रेंज की कॉम्बिनेशन की तो इसका मतलब ये है कि अगर आपको 6 मीटर हाइट तक पानी को चढ़ाना है तो यह मोटर 2050 लीटर पानी को एक घंटे में चढ़ा देगा। वहीं पर अगर आपको 27 मीटर हाइट पर पानी को चढ़ाना है तो यह मोटर एक घंटे में 470 लीटर ही पानी को चढ़ा पाएगा। इस Water Motor Pump के केसिंग यानी फ्रेम की बात करें तो ये हाई ग्रेड कास्ट आयरन यानी कि एफ जी टू हंड्रेड ग्रेड का है, जिससे इसके फ्रेम में रस्टिंग बहुत स्लो होती है और इसमें वियर और टीयर का भी बहुत कम चांस रहता है, जिससे इस मोटर पंप की लाइफ बढ़ जाती है। वाइंडिंग की बात करें तो इसमें 100% कॉपर की वाइंडिंग की गई है, जिस पर डुअल कोटेड क्लास एफ का इंसुलेशन किया गया है, जो कि इंश्योर करता है कि वोल्टेज फ्लक्चुएशन पर भी मोटर नहीं जलेगा। इसके इम्पेलर ब्रास का है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। इसका जो मोटर शाफ्ट है वह स्टेनलेस स्टील यानी कि एस एस 410 ग्रेड का बना हुआ है, जो कि बहुत ही हार्ड है और इसमें वियर और टीयर का बहुत कम चांस है और जिससे कि मोटर की लाइफ को ये एनहांस कर देता है। इस मोटर की स्पीड की बात करें तो इसका स्पीड है 2900 आरपीएम। इसमें 1 ईयर की वारंटी मिल जाती है। और लास्ट सेगमेंट इसके प्राइस की बात करें तो इसका फिलहाल करंट प्राइस है 2999 रुपीज़ के आसपास। दोस्तों एक बात बता दूं कि इन सारे प्रोडक्ट्स के प्राइस घटते बढ़ते रहते हैं, तो एग्जैक्ट प्राइस के लिए आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए इनके लिंक पर जाकर चेक कर लीजिए। हो सकता है कोई सेल या ऑफर चल रहा हो तो ये आपको कम कीमत पर भी मिल जाएंगे। तो दोस्तों हाफ एचपी के सेगमेंट में हैवेल्स का यह Water Motor Pump एक अच्छा ऑप्शन है, आप इसे चेक कर सकते हैं। अब बात करते हैं मेरे इस लिस्ट में आने वाले चौथे नंबर की हाफ एचपी के Water Motor Pump की, तो वह है Crompton mini champ plus second water motor pump. इसके हेड की बात करें तो इसका हेड है सिक्स टू थर्टी फोर मीटर और डिस्चार्ज रेंज की बात करें तो इसका डिस्चार्ज रेंज है 1950 से 450 एल पी एच। इसका मतलब तो आप समझ ही गए होंगे कि अगर 6 मीटर हाइट पे पानी को चढ़ाना है तो ये एक घंटे में 1950 लीटर पानी को ऊपर चढ़ा देगा। वहीं पे अगर आपको 34 मीटर हाइट पे पानी को चढ़ाना है तो ये एक घंटे में 450 लीटर पानी को ही चढ़ा पाएगा। दोस्तों, क्रॉम्पटन का यह water motor pump water dripping से प्रोटेक्टेड है, यानी कि इसके ऊपर पानी भी गिर जाए तो मोटर पूरी तरह से सील्ड है, इसके अंदर पानी नहीं जा सकता, इससे कि मोटर के जलने की कोई संभावना ही नहीं है। इसका जो फ्रेम है वो कास्ट आयरन का है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है, और इसमें भी 100% कॉपर वाइंडिंग की गई है और उसके ऊपर जो इंसुलेशन है वो क्लास एफ का है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और इसमें जो इम्पेलर है वो भी ब्रास का है। इसके स्पीड की बात करें तो इसका स्पीड है 2800 आरपीएम। इसमें भी 1 ईयर की वारंटी मिल जाती है और फिलहाल इसके करंट प्राइस है 2900 रुपीज़ के आसपास। तो दोस्तों, क्रॉम्पटन की तरफ से ये एक अच्छा ऑप्शन है, आप इसे भी चेक कर सकते हैं। अब बात करते हैं मेरे इस लिस्ट में आने वाले तीसरे नंबर की हाफ एच पी की Water Motor Pump की, तो वो है Kirloskar half H P Jalraaj ultra water motor pump. इसकी हेड की बात करें तो इसका हेड है सिक्स टू फोर्टी मीटर और इसके डिस्चार्ज रेंज की बात करें तो इसका डिस्चार्ज रेंज है 3350 से 360 एल पी एच। इसका मतलब आप समझ ही गए होंगे। इसके वाइंडिंग की बात करें तो इसमें भी 100% कॉपर वाइंडिंग मिल जाती है और इसमें भी क्लास एफ का इंसुलेशन किया गया है। इसका भी इम्पेलर ब्रास का है और इसका फ्रेम एल्युमिनियम का बना हुआ है। इसकी स्पीड की बात करें तो इसमें स्पीड मिल जाती है 2900 आरपीएम और इसमें भी 1 ईयर की वारंटी मिल जाती है। और इसका लास्ट सेगमेंट यानी कि इसकी प्राइस की बात करें तो इसका प्राइस है 2999 रुपीज़ के आसपास। तो दोस्तों, किर्लोस्कर की तरफ से ये जो जलराज मॉडल है ये भी काफ़ी ज़्यादा डिमांड में रहता है और काफ़ी ज़्यादा बिकता है, तो आप भी इसे चेक कर सकते हैं। अब बात करते हैं मेरे इस लिस्ट में आने वाले दूसरे नंबर की हाफ एच पी के Water Motor Pump की, तो वह है Crompton S P mini crest second water motor pump. इसकी हेड की बात करें तो इसका हेड है सिक्स टू फोर्टी एट मीटर और इसका डिस्चार्ज है 1950 से 450 एल पी एच। इन दोनों का मतलब आप समझ ही गए होंगे। इसमें भी क्लास एफ का इंसुलेशन दिया हुआ है और इसका भी इम्पेलर ब्रास का है। इसके फ्रेम की बात करें तो इसका भी फ्रेम एल्यूमिनियम डाई कास्ट किया हुआ है, यानी कि एल्यूमिनियम का है। और इसकी स्पीड की बात करें तो इसका स्पीड है 3000 आरपीएम। इसमें भी 1 ईयर की वारंटी मिल जाती है और इसका फिलहाल करंट प्राइस है 3000 रुपीज़ के आसपास। तो दोस्तों, क्रॉम्पटन की तरफ से ये एक अच्छा ऑप्शन है, आप इसे चेक कर सकते हैं। इसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां से जाके जरूर चेक कर लें। Top 5 best half H P water motor pump in india 2023 के मेरे लिस्ट में आने वाला नंबर 1 Water Motor Pump है, वो है किर्लोस्कर की तरफ से ही Kirloskar Chotu water motor pump. इसके हेड की बात करें तो इसका हेड है सिक्स टू फिफ्टी टू मीटर, जो कि सबसे ज़्यादा है। डिस्चार्ज रेंज की बात करें तो इसका डिस्चार्ज रेंज है 2040 से 360 एल पी एच। इसमें भी 100% कॉपर वाइंडिंग मिल जाती है और इंसुलेशन इसका भी क्लास एफ का है और इसमें भी ब्रास का इम्पेलर दिया हुआ है। इसके फ्रेम की बात करें तो इसका फ्रेम है कास्ट आयरन का और इसमें स्पीड मिल जाती है 3000 आरपीएम की। इसमें भी 1 ईयर की वारंटी मिल जाती है और इसका करंट प्राइस है 2599 रुपीज़ के आसपास। तो दोस्तों, ये थे मेरे top 5 best half H P water motor pump.
अब दोस्तों बात आती है कंक्लूजन की, तो पांचों ही Water Motor Pump अच्छे हैं। नंबरिंग सिर्फ इंडिकेशन के लिए किया गया है, इसका ये बिल्कुल मतलब नहीं है कि नंबर वन पर जो Water Motor Pump है नंबर फाइव वाले से बहुत ज़्यादा अच्छा है या फिर नंबर फाइव पे जो Water Motor Pump है वो नंबर वन से काफ़ी ख़राब है। नंबरिंग सिर्फ बहुत ही माइनर अंतर जैसे हेड रेंज और प्राइस को देखते हुए किया गया है और पांचों में से कोई भी आप खरीद सकते हैं, पांचों ही लगभग सेम है। बात आती है मेरे रिकमेंडेशन की, तो अगर आपको ज़्यादा ऊंचाई तक पानी को चढ़ाना है और टाइमिंग यानी कि जल्दी या देर तक चढ़ाने में कोई दिक्कत नहीं है तो आप नंबर दो और नंबर वन पंप में से किसी एक को खरीद सकते हैं। वहीं अगर आपको कम समय में और थर्ड फ्लोर तक ही पानी को चढ़ाना है तो आप नंबर थ्री, फोर और फाइव में से किसी एक को भी खरीद सकते हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। ऐसे वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल से जुड़े रहें। तब तक के लिए अलविदा, thank you.